अपनी ट्रेन से, बसों से, व्हीकल जो उनके पर्सनल उनसे जाओ ना। ये ट्रैक्टर वगैरह लेके ये दिल्ली में मतलब क्या साबित करना चाहते हैं किसान? खिलवाड़ करना चाह रहे हैं। जो पिछली बार उन्होंने किया था वो अब की बार सरकार नहीं होने देगी।
ना है कि किसान हमारे यहाँ हमारे दरवाजों के सामने ना बैठे।
बात है, आसपास के लोग, पूरा जिला ही सहमा हुआ है। रोका जाता है तो वो वापस जाएं, रोका जाता है तो कुंडली में ही क्यों बैठना है? पहले यहाँ की अर्थव्यवस्था को खराब कर चुके हैं।
तेरह तारीख को किसान एक बार फिर दिल्ली कूच कर रहे हैं और Sonipat के कुछ सरपंच और उद्योगपति हमारे साथ हैं। किस तरह की तैयारी तेरह तारीख को फिर किसान दिल्ली कूच कर रही है? प्रशासन से आपकी बैठक हुई है, क्या रणनीति उसमें बनी है?
प्रशासन ने आश्वासन दिया है कि हर संभव किसानों को वहीं रोका जाएगा, किसी रूप में दिल्ली तक नहीं पहुंचने दिया जाएगा। और मैं तो किसानों से भी अपने ख़ास तौर Sonipat ज़िले के और हरियाणा के किसानों को कहूँगा कि भाई अगर हमने उनका समर्थन मदद करनी है जायज़ तो पंजाब बॉर्डर पर करो ना। यहाँ अपने दिल्ली
किसा, किसान तो जंतर मंतर पर जाना चाहते हैं, उनकी कुछ मांगे हैं, एमएसपी गारंटी कानून, भूमि अधिग्रहण बिल में संशोधन, लखीमपुर खीरी में हुई हिंसा को लेकर किसान लगातार कह रहे हैं कि सरकार हमारी मांगों को पूरा कर दे, हम जाने की जरूरत ही नहीं है।
तो मांगे मनवानी है सरकार से तो जायज़ मांगे सरकार माने भी की और अपनी ट्रेन से, बसों से, व्हीकल जो उनके पर्सनल उनसे जाओ ना। ये ट्रैक्टर वगैरह लेके ये दिल्ली में मतलब क्या साबित करना चाहते हैं किसान? वो किसान नहीं मानते, वो सबके बच्चों के भविष्य के साथ खिलवाड़ करना चाह रहे हैं। जो पिछली बार उन्होंने किया था वो अब की बार सरकार नहीं होने देगी और ना यहाँ के किसान होने देंगे।
हमारे साथ सरपंच हैं, किस तरह की किसान फिर एक बार दिल्ली कूच कर रहे हैं और किसानों का कहना कि हम जंतर मंतर जाएंगे, शांतिपूर्ण तरीके से प्रदर्शन करना चाहते हैं।
देखिए, किसानों की मांग जायज़ है, उनकी मांग सरकार को मान लेनी चाहिए और इत-, इस नौबत तक, यहाँ तक सरकार को उनको आने ही नहीं देना चाहिए। उनकी मांग जो मांग थी, जब यहाँ आंदोलन ख़त्म हुआ था तो सरकार ने ये वादा किया था कि सारी मांगें मान ली जाएंगी। अब अगर सरकार कहीं किसी मोड़ पे अगर उनकी मांगें नहीं मान रही या नहीं सुनती या कुछ ऐसा है तो अल्टीमेटली किसानों को जहाँ, जो जहाँ पर हैं वहीं रोक देना चाहिए। हमारे यहाँ kundali border पर अगर किसान आके बैठते हैं तो निसंदेह इसमें जो कर्मचारी हैं और जो छोटे व्यापारी हैं, दुकानदार हैं, जो दिहाड़ीदार मजदूर हैं, कोई छोटा हाथी लेके चलता है, कोई खोमचा लगाता है, कोई रेहड़ी लगाता है, कोई और बच्चों की पढ़ाई हरासमेंट होती है। बहुत ज़्यादा हमारा एरिया बहुत ज़्यादा जो डेवल-, डेवलपमेंट है वो सारी की सारी रुक गई थी। आप देखिए पीछे राई इंडस्ट्री एरिया, फिर नाथूपुर इंडस्ट्री एरिया, फिर आपका बिस्वा मिल, अ, इंडस्ट्री एरिया, सारा का सारा इंडस्ट्री एरिया बाधित हुआ था, काम धंधे सबके चौपट हो गए थे।
किसान तो कहते हैं कि हम शांतिपूर्ण तरीके से जंतर मंतर जाना चाहते हैं।
देखिए, किसान जंतर मंतर पे जाना चाहते हैं तो उनको आगे जाने दीजिए। हम, हमारा ये कहना है कि किसान हमारे यहाँ हमारे दरवाज़ों के सामने ना बैठें। हमारे यहाँ दरवाज़ों पर बैठने से जो है हमारे हमारे जो लोग हैं, हमारे जो बच्चे हैं, हमारे परिवार हैं, उनको बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता है, जिस वजह से काम धंधे भी चौपट होते हैं और रोजी रोजगार के संसाधन सारे।
अगर प्रशासन उनको रोकता है तो मजबूरी उनका बैठना हुए फिर वही अपना डेरा डालेंगे। अब वो पंजाब से निकलेंगे, तेरह तारीख को कूच का ऐलान किया, Sonipat के किसान भी दिल्ली कूच में शामिल है।
देखिए, प्रशासन उनको रोकेगा, लेकिन प्रशासन ने हमारे को बताया कि हम उनको ambala में ही रोकेंगे और हर हालत में रोकेंगे। और उसके बाद उन्होंने कहा है कि भाई अगर फिर भी वो यहाँ पहुँचते हैं तो आप लोगों को प्रशासन की मदद करनी चाहिए।
हमारे साथ उद्योगपति भी हैं। सर, क्या नाम है आपका?
मैं नव राकेश देवगन, मैं प्रेसिडेंट हूँ इंडस्ट्रियल एसोसिएशन का।
किसान एक बार फिर दिल्ली कूच की तैयारी कर रहे हैं, आपने भी प्रशासन से मीटिंग की है, किस तरह का आश्वासन प्रशासन ने आप लोगों को दिया?
प्रशासन ने ये आश्वासन दिया कि चाहे कुछ भी हो जाए, ambala से इस तरफ तक हम किसान को नहीं आने देंगे।
Sonipat के किसान भी कह रहे हैं कि हम दिल्ली कूच करेंगे।
हाँ, नेचुरली करेंगे तो करेंगे जी, उसमें तो कोई रोक ही नहीं सकता। लेकिन वो मतलब रुके नहीं, यहाँ पर कूच करना सीधा चले जाए ना, ट्रैक्टर लेके ही क्यों कूच करना, बगैर ट्रैक्टर के भी तो कूच कर सकते हैं। अपनी गाड़ियों में चले जाएं, बसों में बैठ के चले जाएं, ट्रेन में बैठ के चले जाएं, जाना जंतर मंतर है ना। तो फिर Sonipat ही क्यों इतना सॉफ्ट कॉर्नर ढूंढा हुआ है कि Sonipat इंडस्ट्रियल उद्योग को ये विनाश के कगार पर ले जाना चाहते हैं।
एक सरकार का एक डेलीगेशन है चंडीगढ़ गया था उनसे बातचीत करने के लिए, पर कोई सुलह वाली बात नहीं हो पाई है। फिर दोबारा बैठक की बातचीत सामने आ रही है और किसानों का कहना कि तेरह फरवरी को फिर हम भारी संख्या में दिल्ली कूच कर रहे हैं, जंतर मंतर पर जाना चाहते हैं, शांतिपूर्ण तरीके से कह रहे हैं कि हम प्रदर्शन करना चाहते हैं।
हाँ, जाना चाहते हैं, जंतर मंतर जाना चाहते हैं तो बाया Sonipat क्यों जाना, यूपी के थ्रू चले जाए ना, रास्ता तो वहाँ से भी जाता है। कि Sonipat एक सॉफ्ट जगह मिली हुई है जहाँ पर बैठ के ये अपना जो भी कुछ कर सकते हैं, लेकिन अब की बार ऐसा नहीं होगा। मुझे ऐसा लगता है कि प्रशासन इस बारे में सख्त है और जितने यहाँ के किसान भाई हैं और उद्योगपति है, सबने आश्वासन दिया है कि हम गवर्नमेंट के साथ हैं।
सर, क्या नाम है आपका?
नीरज चौधरी, कुंडली इंडस्ट्रियल एसोसिएशन।
धीरज जी, किसान फिर एक बार दिल्ली कूच का ऐलान कर चुके हैं। कहीं ना कहीं जो kundali border पर पहले आंदोलन चला तेरह महीने, उसके बाद अब आसपास के लोग सहमे हुए हैं।
हम्म, बिल्कुल ठीक बात है। आसपास के लोग, पूरा ज़िला ही सहमा हुआ है, आसपास के लोग ही नहीं, क्योंकि ज़िले ने लास्ट टाइम बहुत ही दुख देखा था, बड़ा ही नुकसान उठाया था। और इस तरह के एजिटेशन अब अभी तेरह फरवरी को ही नहीं, हम चाहेंगे कभी भी ज़िंदगी में ऐसे एजिटेशन होने ही नहीं चाहिए जो किसी भी डिस्ट्रिक्ट को, स्टेट को पीछे ले जाए, देश की ग्रोथ में जो बाधा हो।
प्रशासन से आप लोगों की बैठक हुई है, क्या मुख्य बातें हुई, किन बिंदुओं पर आपकी बातचीत हुई है?
प्रशासन से हमारी मीटिंग हुई है, रेडीनेस की तैयारी हुई है। आगे जो किसान आ रहे हैं उनके बारे में उन्होंने हमको बताया है कि सरकार उनसे बातचीत कर रही है, प्रशासन भी उनसे बातचीत कर रहा है, तैयारी अपनी आगे की कर रहे हैं। तो उसी के लिए ही डिस्कशन हुई है। और मुझे लगता नहीं है कि इस बारी जो किसान है वो यहाँ आके बैठेंगे, क्योंकि लास्ट टाइम उन्होंने खुद ही देखा था कि जो कुंडली एरिया है, राई कुंडली, ये जो एरियाज़ हैं, यहाँ पर खुद ही बहुत सारे किसान हैं जो किसान कम उद्योगपति हैं, मतलब किसान भी हैं साथ में उद्योगपति भी हैं, छोटे लघु उद्योग भी चला रहे हैं, तो वो अपने ही लोगों का नुकसान तो वो करेंगे नहीं। मुझे नहीं लगता इस बार उनको कुंडली उनको आके रुकना चाहिए। जैसा आपने पहले बताया कि उनको तो दिल्ली जाना है, जंतर मंतर जाना है, तो अगर उनको जंतर मंतर जाना है तो वो जंतर मंतर जाएँ, रामलीला ग्राउंड जाना है वो वहाँ जाए, वो कुंडली ना आए। रोका जाता है उनको, जैसा भी आपने बोला ही, रोका जाता है तो वो वापस जाएँ, रोका जाता है तो कुंडली में ही क्यों बैठना है? पहले यहाँ की अर्थव्यवस्था को ख़राब कर चुके हैं, जहाँ से वो आ रहे हैं वहाँ जाएँ, वहाँ दोबारा जाके बैठ जाएँ, ऐसे ही बैठ जाए जैसे यहाँ बैठे हैं। हम ये नहीं कह रहे कि अगर दिल्ली उनको, मैं तो नहीं कह सकता उनको कि दिल्ली उनको जाने दिया जाए। उनको दिल्ली जाने के लिए अगर रोका जा रहा है तो इसका मतलब आप टर्न लेके वापस जाओगे ना, वहीं तो बैठ नहीं जाओगे जहाँ रोका गया आपको। और अगर ऐसा करना ही है तो पहले अगर आपको पीछे रोका जा रहा है तो वहाँ भी बैठ जाइए। अगर अगर उनको दिल्ली नहीं जाने दिया इसलिए वो कुंडली पे बैठ रहे हैं, अगर मैं गलत नहीं कह रहा तो, तो वैसा ही अगर पीछे भी उनको रोक रहे तो वहाँ बैठ जाए ना। They should not come here, Kundli नहीं आना चाहिए उनको।
किसान कह रहे हैं लगातार कि हमारी कुछ मांग, मुख्य मांगे हैं, उनको लेकर एक केंद्र से एक डेलीगेशन उनसे मिलने भी गया था, कोई हल नहीं निकला है। फिर हरियाणा के किसान भी कुछ तो समर्थन कर रहे हैं, कुछ समर्थन नहीं कर रहे हैं। अब कुछ Sonipat से भी किसान कह रहे हैं कि हजारों की संख्या में हम दिल्ली कूच करेंगे।
देखिए, पहली चीज़ तो जो किसानों की मांगे हैं सरकार से, आ, उसके बारे में हम लोकलाइट्स या यहाँ का जो लोकल नागरिक है, इंडस्ट्रियलिस्ट है, लघु उद्योगी है या दुकानदार है, उसको तो नॉलेज ऑब्वियसली नहीं होगी। जैसे इवन आपको के लिए भी पूरा एक नया टास्क होगा, तो उसके लिए तो कमेंट करना गलत होगा, उचित नहीं होगा। किसानों ने दिल्ली जाना है और यहाँ के जो लोकल किसान अगर आप कह रहे हैं वो भी उनके साथ है तो ठीक है, हर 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 तरह के होते हैं। बल्कि जहाँ तक मैं जानता हूँ जो यहाँ के किसान हैं उन्होंने तो पिछली बारी वो इतने दुखी हुए थे कि वो खुद ही चाहते थे कि भाई अब तुम अपने अपने घर जाओ, यहाँ के एरिया को तुमने बिल्कुल ही बिगाड़ लिया। तो अभी तक मेरे संज्ञान में या मेरी नॉलेज में ऐसा कुछ भी नहीं आया कि यहाँ के लोकल किसान दोबारा से ही वो रिपीट करना चाहते हैं जैसा पहली बार हुआ था। अगर जो कुछ चाहते भी होंगे तो ये नहीं चाहते कि तुम यहाँ आके बैठ जाओ, तुम अपनी मांगे रखो, एजिटेशन चालू रखो, जो उसको करते होंगे एंड जिस रूप से वो चल रहा है अभी वैसे चलता रहे।
पहले तेरह महीने सिंघु बॉर्डर, kundali border पर आंदोलन चला था, काफ़ी नुकसान Sonipat के उद्योगपतियों को भी उठाना पड़ा था, कुछ फैक्ट्रियां बंद भी हो गई थी यहाँ पर।
जी, काफ़ी फैक्ट्रियाँ यहाँ पर बंद भी हो गई थी। बेसिकली ये यहाँ पर Sonipat के अंदर जितनी भी फैक्ट्रियाँ हैं, वो नाम तो उनका फैक्ट्री और इंडस्ट्री है, बट वो छोटे लघु उद्योग है, लघु उद्यमी हैं जिनको हम बोलते हैं छोटी फैक्ट्रियाँ हैं और ये देश की बैकबोन है हमारे। अगर आप पढ़ते होंगे तो देश की जो जीडीपी का सबसे बड़ा जो शेयर है वो लघु उद्योग एमएसएमई ही देता है। तो वो फाइनली वो आप अपने ही एरिया को इतना डाउनग्रेड कर देंगे अगर वही सब चीज़ दोबारा हो जाएगी। और खाली इंडस्ट्री ही नहीं, हमारे यहाँ से हर तीसरा घर दिल्ली कम्यूट करता है, एनसीआर में कम्यूट करता है सरकारी और प्राइवेट नौकरी करने के लिए। छोटे छोटे लोग हैं जिन्होंने बिल्कुल अपना हैंड टू माउथ जिनकी इनकम है, उनके रोज़गार हैं, दुकानें हैं, फास्ट फूड की चेन्स हैं, बहुत छोटा छोटा वो हैंड टू माउथ करते हैं। अब वो वो सब पिछली बार भी स्क्रैप हो गया था उनका, बड़ी मुश्किल से वो उठ के दोबारा पेस पे आए हैं, उन्होंने भी अपने परिवार को पालना है, बच्चे पढ़ाने हैं, वरना वैसे डिस्ट्रिक्ट ही पीछे हो जाएगा। किसी के पास पैसे नहीं होंगे तो क्या वो एजुकेशन लेगा, क्या वो राइट मेडिकल फैसिलिटीज़ लेगा। हमारा Sonipat जो ज़िला है वो we are very good in you know medical facilities, but we are not excellent. हमें कोई बड़े इलाज के लिए हमें दिल्ली जाना पड़ता है, कुछ एक ओ, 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 अच्छे बड़े इलाज के लिए, तो उसके लिए कैसे होगा अगर वो दोबारा हो जाएगा तो? पहले लास्ट टाइम भी बहुत जान गई थी यहाँ से, जो लोग निकल के भी जो नहीं बता पाए किस वजह से वो अपना इलाज नहीं करा पाए, क्या वो हम दोबारा रिपीट करना चाहेंगे? किसी की जान के ऊपर, किसी की माल के ऊपर उस कॉस्ट पे एजिटेशन करना देश में, किसी भी देश में नहीं होना चाहिए। हम तो कुंडली के अंदर आ, आने की बात कर रहे हैं।
देखिए, हमारे साथ उद्योगपति थे और सरपंच भी आज प्रशासन के साथ मीटिंग में पहुंचे थे। उनका कहना है कि किसान आए या तो सीधे दिल्ली जाएं या वापस आए, सिंघू वही kundali border पर ना बैठे। Sonipat से पवन राठी, हरियाणा तक।